Hello everyone, welcome to the Real Concept. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं सिंप्लीफिकेशन के पार्ट थ्री के बारे में। देखो ये लास्ट पार्ट है और इसके बारे में मैं बता दूं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इसमें एक पॉइंट है कंटिन्यूड फ्रैक्शन, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि आपके सामने रहेंगे एक एक करके। और तीसरी बात यह है कि आपको अब इसके बाद जितने भी सिंप्लीफिकेशन से जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं आपको टोटल के टोटल आपको क्या करना है, प्रैक्टिस कर लेना है, क्योंकि एग्जाम से पहले आप जब ये प्रैक्टिस करके रखोगे तो आपको केवल रिवाइज करना होगा। ठीक है, तो आइए बढ़ते हैं। देखो तो हमने जैसे बताया कंटिन्यूड फ्रैक्शन के बारे में बात करेंगे। कंटिन्यूड फ्रैक्शन यानी इसको क्या कहते हैं, सतत भिन्न। ये सतत भिन्न होता क्या है, देखो इसका फॉर्म मैं बताता हूँ किस तरीके से होता है। अगर मैं इसके एग्जाम्पल की बात करूँ मैं तो इसमें क्या होता है, अगर मान लो जैसे one by two plus one by three plus one by four, इस तरीके से क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। इस तरीके से जब आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे इसे कहते हैं हम सतत भिन्न बेसिकली। ठीक है, यानी कि ये कंटिन्यूटली मतलब कंटिन्यूअस ये बढ़ता चला जाता है नीचे। ठीक है, और एक होता है इनफाइनाइट वाला, दो टाइप का होता है, एक ये वाला होता है जो लिमिटेड होता है और एक होता है इनफाइनाइट वाला होता है। जैसे कि one by one plus one by two plus one by three plus, हाँ, या फिर ऐसे इस तरीके से, या फिर इस तरीके से भी बढ़ता जाता है, जैसे कि one by x plus one by x plus x, इस तरीके से ऐसे डॉट डॉट करके इनफाइनाइट टाइम्स तक बढ़ता चला जाता है। तो इस ये दो टाइप के होते हैं, एक ये हो जाता है आपका और एक दूसरा ये हो जाता है। तो इन्हीं दोनों में से मैं बात करूंगा, ये ज़्यादा आप में पूछा नहीं जाता। हाँ, मैं भी हो सकता है ये आप में पूछ ले, तो आपको क्या करना है, जिस तरीके से मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा आज, उन सारे कॉन्सेप्ट को आपको क्या करना है, इम्प्लीमेंट करना है और उसके बाद क्लियर करना है सारी बातें। ठीक है, तो चलो बस एक एक करके एक एक पॉइंट ध्यान से समझते रहना। अब इसके कॉन्सेप्ट के बारे में बात करने वाले, ध्यान से सुनना। इसका कॉन्सेप्ट क्या कहता है, सीधे सीधे कॉन्सेप्ट कहता है अगर प्लस है तो ऐड करो, माइनस है तो सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करो, और अगर इंटू है यानी कि मल्टीप्लाई करना है, डिवाइडेड बाई है तो डिवाइडेड बाई करना है। इतना करने के बाद यानी कि सीधे सीधे अगर हम बात करें कि ऑपरेशन ऑपरेशन करो, ठीक है, उसके बाद क्या करना है, एंड अपोजिट, अपोजिट का क्या मतलब है? अपोजिट का सेंस है कि अगर जैसे हम यहाँ ऑपरेट किए फिर उसके बाद पलट देना है, ऑपरेट करना है उसके बाद पलट देना है, बस यही करना है। तो ऑपरेट उसके बाद अपोजिट। ध्यान से सुनना, इसको अगर मैं सॉल्व करके बताऊँ तो ध्यान से सुनना इस बात को। मैंने क्या कहा, इसको सॉल्व करो, इस वाले पर्टिकुलर पोर्शन को देखो, चार तिया बारह एक तेरह, तेरह बटे ये क्या हो, तेरह बटे चार हो गया, बिल्कुल। अब इसको क्या करना है, ये ऑपरेट हो चुका है, यानी प्लस ये क्या हुआ, ये ऑपरेट हो चुका है। अब इसके बाद करना है एंड क्या करना है, अपोजिट करना है, यानी कि इसको जस्ट उल्टा कर देना है, अपोजिट, ये नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाले नीचे कर देना है। तो अब नीचे करके फिर ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है, ध्यान से दो। अब इसके बाद नेक्स्ट क्या हुआ, टू प्लस ये क्या था, वन, यहाँ वन, फिर उसके बाद ऊपर गया ये चार बटे तेरह, सिंपल। अब क्या करना है, इसको भी ऑपरेट करो, ऑपरेट करने के बाद पलट दो, आ जाएगा आपका आंसर। ये क्या हुआ, तेरह दूना छब्बीस, चार तीस, और ये क्या हुआ, अब तेरह बटे तीस आ गया आपका आंसर। इस तरीके से समझ में आया। मैंने ऑपरेट किया, तीस बटे तेरह आ रहा था, उल्टा कर दिया, आ गया तेरह बटे तीस आंसर। ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? कॉन्सेप्ट समझ में आया ना? तो बस कुछ नहीं करना है कि ये कॉन्सेप्ट आपके सामने लिखा हुआ है, ऑपरेशन करना है, उसके बाद अपोजिट कर देना है बस, और कुछ नहीं, ठीक। तो अब मैं इसी पे बेस्ड में आपको कुछ और एग्जांपल्स देने वाला हूँ, कुछ क्वेश्चंस आपके सामने देखने वाला हूँ, तो आप लोग इसको ध्यान से देखते रहना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत ही ईजी है, बचपन से पढ़ते आ रहे हो आप लोग, ऐसा तो है नहीं कि मतलब कोई आज नया है। अगर आप लोगों ने बचपन से नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, आप पढ़ लो ढंग से, कोई बात वाली बात। चलो क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक आपके एग्जाम, मतलब एक एग्जाम्पल के बेसिस पे कहूँ, आपके अगर मान लो Polytechnic entrance exam का एक बुक है, उसमें से मैं लेके दिखा रहा हूँ आपको, three minus one by two minus one by seven. अगर ये क्वेश्चन है तो कह दिया जाए कि इसका वैल्यू निकालना है, बस क्या निकालना है, वैल्यू निकालना है, तो इसका सॉल्यूशन किस तरीके से करोगे आप लोग, ध्यान से सुनना। जैसे मैंने कहा था ऑपरेशन एंड अपोजिट, तो ऑपरेट करो, ठीक है। ये क्या हुआ, सात दूनी चौदह, फिर मैं ये घटाओगे तो ये कितना आ गया, तेरह बटे सात, ठीक, तेरह बटे सात आ गया। तो यहाँ क्या लिखोगे, one by three minus one by, ये तेरह बटे सात था ना, तेरह बटे सात था ना, तो वन इंटू सात बटे तेरह, अपोजिट करके मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, मल्टीप्लाई किया। फिर उसके बाद आप क्या करोगे, तेरह तिया उनतालीस माइनस सात, उनतालीस माइनस सात ये अगर करोगे तो ये कितना हो जाएगा, दो, ये हो जाएगा बत्तीस, यानी कि बत्तीस हो जाएगा, और ये तेरह ऊपर चला जाएगा, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, तेरह बटे बत्तीस। क्या समझे? इस तरीके से ये सारे पॉइंट आपको कवर करने हैं, ठीक है। तो ये तो बेसिक था एकदम। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर रहा हूँ, जो कि बहुत बढ़िया क्वेश्चन है आपके एग्जाम में, एक बार शायद पूछा भी गया है ये, तो देखना ध्यान से। ये क्वेश्चन क्या है, हम्म, हाँ ये क्वेश्चन है बहुत ही बढ़िया, ध्यान से सुनना। One by six multiplied by one by eight divided by one by one minus seven by eight. आप बताओ ऐसा क्वेश्चन दे दिया जाए तो क्या करोगे आप लोग? उसमें भी क्या है, इधर देखो प्लस फाइव बाई सिक्स, यहाँ पर five by, five by six लिखा है। फिर उसके बाद कहा कि फाइंड सिंपलेस्ट फॉर्म, इसका सिंपलेस्ट फॉर्म आपको निकालना है, यानी कि सरलतम रूप, क्या कहते हैं इसे हिंदी में, सरलतम रूप। सरलतम रूप के बारे में आपको बताना है। तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं सर, नीचे से स्टार्ट करना है, ऊपर लेके जाना है, ऊपर ले जाके आपको इसमें क्या करना है, ऐड कर देना है बस, और कुछ नहीं। इसको ध्यान से सुनना है। इधर देखो क्या करना था, ऑपरेट करना था। यहाँ क्या हुआ, eight minus seven divided by eight, इसको पलटोगे कितना आ जाएगा, एट बाई वन आ जाएगा, यानी कि एट में से एट गया, कितना हुआ। देखो अब सीधे सीधे कर रहा हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एकदम आपके सामने हो रहा है। क्या करना था, कॉन्सेप्ट में ध्यान देना बस। क्या किया मैंने, आठ का इसमें मल्टीप्लाई किया, फिर माइनस कर दिया, कितना बचा, एक बचा, ठीक। यहाँ पर कितना बचा, एक बचा, और नीचे बचा कितना, आठ, उसको क्या किया मैंने, पलट दिया, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा, नीचे एक आ जाएगा, तो कोई मतलब है नहीं। तो आठ बटे आठ, आठ बटे आठ, एक आया, यानी कि यहाँ पर कितना आया, कितना आया भाई, यहाँ पर एक आया, तो एक बटे एक कोई फ़ायदा नहीं। फिर आ जाओ इधर, सिक्स इंटू वन कितना हुआ, सिक्स, फिर वन बाई सिक्स इधर है, फाइव बाई सिक्स इधर है, और वन बाई सिक्स और फाइव बाई सिक्स ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स बाई सिक्स, और उसके बाद आंसर क्या आ जाएगा, एक। समझ में आया आपको? नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आ जाओ इधर। बहुत ही सिंपल है, इसको आप डायरेक्टली कर सकते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम आठ माइनस सात बटे एक, सॉरी आठ बटे आठ माइनस सात बटे आठ, तो ये कितना हुआ, एक बटे आठ। इसको क्या करोगे, ऊपर लेके जाओगे, ऊपर लेके गए तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आठ बटे एक, बिल्कुल। तो हम ये वाला पोर्शन गायब करें, एक स्टेप कंप्लीट, अब ये वाला पोर्शन गया। अब यहाँ क्या आ गया, यहाँ क्या आ गया, यहाँ आ गया आपका इतना। तो अब क्या होगा यहाँ पे, ध्यान से सुनना, तो यह हो गया आठ बटे आठ, ठीक, सॉरी यह यहाँ पर हो गया आठ बटे एक, तो यहाँ पर आ गया, ठीक। तो यहाँ से क्या निकालोगे, इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक। और एक बटे एक, एक बटे एक कितना होगा, एक होगा, तो ये आ गया कितना, one by six multiplied by one, यानी कि वन बाई सिक्स प्लस इधर क्या आ गया फाइव बाई सिक्स, ये कितना आ गया सिक्स बाई सिक्स, ये कितना आ गया वन। समझ में आया?
तो बस कुछ नहीं करना है भाई, इतना बहुत ही सिंपल था यार ये, इसको बस इतना बड़ा मत बनाओ, ठीक है, बहुत ही सिंपल। चलो अब यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा आपको किस तरीके से करना है ऑपरेट, और उसके बाद क्या करना है ये सब कर देना है। चलो तो अब इसके आगे बात करें, अब पॉइंट वाली बात क्या है इसके लिए देखो मैं जो अनलिमिटेड वाला यानी कि इनफाइनाइट वाला होता है, इनफाइनाइट वाला होता है उस पर मैं कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ, ध्यान से सुनना। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये देखो सीधे सीधे मैं एग्जाम्पल तो उठाऊंगा, लेकिन उसके बाद मैं ये भी बताऊंगा कि इसको करोगे कैसे, ठीक है। बेसिक बताऊंगा, बेसिक के साथ साथ मैं आपको थोड़ा सा ट्रिक देने वाला हूँ, ठीक है, समझ में आया। चलो तो ध्यान से देखना, x is equal to a plus one by a plus one by a plus ऐसे करते करते, यानी कि ये यहाँ से करते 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 इनफाइनाइट तक गया। बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात समझ में आ रहा है। मैं एक काम करता हूँ, ध्यान से सुनना, इसको मैं कैसे लाता हूँ। मैंने क्या किया कि यहाँ से लेके इस वाले पोर्शन को मैंने क्या मान लिया, x मान लिया। क्या मान लिया, x। तो अब बताओ कि यहाँ क्या आने वाला, मान सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि भाई x का वैल्यू क्या है, a plus one by a, हाँ फिर plus one by a plus one by a, ऐसे करते करते इनफाइनाइट। अगर हमने एक स्टेप छोड़ के अगर हम मान लिया तो कोई दिक्कत वाली बात है क्या भाई, नहीं है ना। तो बस ध्यान से सुनो। अब इसके बाद क्या होता है, x is equal to क्या हो गया, a plus one by x, इतना आ गया। अब क्या करना है, सीधे सीधे x is equal to ये क्या, ए एक्स प्लस वन, ठीक। अब क्या हो जाएगा, इसको इधर लेके आओ, सॉरी ये बाई एक्स हो गया टोटल बाई ना, तो अब ये x इधर लेके आओ तो ये आ जाएगा x square minus a x minus one is equal to zero. ये क्या बन गया, ये आपका बन गया एक द्विघात समीकरण। और द्विघात समीकरण को आपको पता है अच्छी तरीके से सॉल्व कैसे करना होता है, नहीं पता है मैं अभी पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। यानी कि इसके बाद ही जो आपका स्टार्ट होने वाला है वो द्विघात समीकरण तो नहीं, लेकिन पॉलिनोमियल्स स्टार्ट होने वाला है इस चैप्टर के बाद। चलो तो <clears throat> ध्यान से सुनना, अब इसको सॉल्व कैसे करना है। कुछ नहीं सर, बचपन से करते आए हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम श्रीधराचार्य का एक फॉर्मूला होता है, किसका, श्रीधराचार्य, इनका एक फॉर्मूला होता है। क्या होता है भाई, ध्यान से सुनना, x is equal to plus minus b, sorry minus b, यहाँ पर क्या हो जाएगा minus b plus minus under root b square minus four a c square, फिर होल डिवाइडेड बाई क्या है टू ए।
ठीक, ये आपका श्रीधराचार्य का फार्मूला है। इसी फार्मूले पे रख के हम क्या करते हैं, x का वैल्यू निकालते हैं। X का वैल्यू निकालोगे तो ध्यान से सुनना क्या होगा, x is equal to minus b, यहाँ पर देखो a का, यहाँ पर अगर हम कुछ टर्म की बात करें, a बराबर क्या आ रहा है यहाँ पे, ये किसका ये इसका कोएफिशिएंट क्या है, एक है, b बराबर क्या आ रहा है यहाँ पर माइनस ए, और c बराबर क्या आ रहा है माइनस वन, ठीक है। तो अब a b c का वैल्यू पता चल गया, तो अब यहाँ पर रखने में कोई दिक्कत वाली बात होनी नहीं चाहिए। अब x का वैल्यू रखोगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनस माइनस ये हो गया प्लस, और ये हो गया plus minus under root b square, b square यानी कि ए स्क्वायर, ठीक है, माइनस ए स्क्वायर आप करोगे तो ए ही स्क्वायर आएगा ना, minus minus four a c, four into a कितना है एक, सी कितना है माइनस एक, यानी कि इन सभी को मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फोर आएगा, और माइनस फोर और माइनस माइनस प्लस, ये कितना आ गया plus four, whole divided by कितना आ गया आपका, ये आ गया टू इंटू ए कितना है एक है, तो यानी कि ये हो जाएगा टू, ठीक है। मल्टीप्लाइड में ए वन लिखो या फिर टू ही लिख दो डायरेक्ट, कोई बात। और यहाँ माइनस माइनस कितना हो जाएगा, ये माइनस माइनस मल्टीप्लाई करो तो ये बाहर आने के बाद कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका प्लस वन, मतलब प्लस ए, ठीक है। अब समझ में आया पॉइंट। तो यहाँ से आप चाहो तो ऐसे ही उसका निकाल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ए का वैल्यू कुछ भी रख दो, किसका, ए का वैल्यू कुछ भी रख दो, आपका आंसर वही आने वाला है जो आप इसको सॉल्व करने के बाद लाओगे। तो अब डायरेक्ट आप ये इसको चाहे ट्रिक कह लो चाहे बेसिक कह लो, बात बराबर है। आपका ट्रिक कहाँ से आता है, यहीं से तो आता है, बेसिक से ही। जिस तरीके से मैंने इतना सॉल्व करके फिर आपको फाइनल आंसर बताया यहाँ पे कि हाँ इसे आप ट्रिक कह सकते हो, ठीक है। और ट्रिक में भी एक वो होता है, क्या कहते हैं, रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। इसमें क्या होता है कि हमने प्लस माइनस दोनों लिया है, ठीक है, प्लस माइनस दोनों लिया है, कोई फ़ायदा नहीं कि आप प्लस लेते हो यहाँ पर या माइनस लेते हो। लेकिन वहाँ पर क्या है, वहाँ पर क्या है कि जब आप प्लस लेते हो, क्या होता है कि जब आप प्लस के लिए बात करते हो, यानी कि केवल प्लस के लिए बात करोगे, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा आपका ए, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ए होगा, फिर प्लस माइनस रखोगे, चलो ठीक है यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन उसके बाद यहाँ पर प्लस होगा, फिर उसके बाद जब आप माइनस की बात करोगे तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा। इस तरीके से आपका बदलता रहता है, तो चेंजेस होते रहते हैं, वो ट्रिक में होते हैं। लेकिन यहाँ पर आप किसी भी तरीके से रखो, आप इस वाले फॉर्मूले पे रख दोगे, कुछ भी रखो, क्या क्या फ़ायदा, क्या फ़र्क पड़ता है बताओ। यहाँ पर आप बेसिक्स कर लोगे तो कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं, आप यही करो, ठीक है। चलो अब ध्यान से देखना, इस वाले पॉइंट को नोट कर लो। और लेकिन इसमें भी देखो, इसमें भी एक पॉइंट है, एक पॉइंट क्या है कि only only positive answer, positive answer is considered, यानी कि केवल पॉजिटिव आंसर जो यहाँ पर इसको प्लस को लेके कंसीडर कर, मतलब जो आंसर आएगा वही आपका कंसीडर होगा आंसर के लिए। यानी कि जब हम श्रीधराचार्य लगाते हैं या फिर कोई भी इक्वेशन सॉल्व करते हैं तो इक्वेशन सॉल्व करने के बाद जो वैल्यू आते हैं उसमें हम लोग पॉजिटिव और निगेटिव दो आंसर आते हैं। अगर द्विघात समीकरण हुआ तो, तो वहाँ पर हम लोग मोस्टली क्या करते हैं, पॉजिटिव वैल्यू की तरफ आप आंसर करके चले जाते हो। क्यों? वो इसलिए क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू ही एग्जिस्ट करता है उस जगह पे। निगेटिव वैल्यू अगर वो चाहे तो पता कर सकता है, वो बता पूछ सकता है आपसे, लेकिन ये मोस्टली जब आंसर आप करोगे तो पॉजिटिव ही करोगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये पॉइंट लिखा कि only positive answer is considered, ठीक है। तो ये पॉइंट नोट कर लेना। चलो आगे बढ़ें, ठीक। तो अब ऐसे क्वेश्चन के लिए डायरेक्ट मैं आपको ट्रिक यही लिख दे रहा हूँ, ठीक है। कुछ नहीं करना है भाई, बस यही पॉइंट्स नोट कर लो, काम हो जाएगा आपका। कोई दिक्कत वाली बात हो तो बताना, ठीक। तो प्लस के लिए क्या था आप सभी जानते हो। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक करता हूँ, ठीक है। मैंने कहा एग्जाम्पल के तौर पे x बराबर क्या किया हमने, हमने कहा कि two plus one by two plus one by two plus ऐसे करते करते इनफाइनाइट टाइम्स हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर अगर लिखना हो, आंसर लिखना हो तो क्या करोगे, x is equal to plus minus करके ऐसा कुछ मत लिखना, डायरेक्ट लिखना क्या, a प्लस माइनस। मोस्टली हम लोग क्या करते हैं, प्लस वाला आंसर कंसीडर करते हैं, तो प्लस लिखेंगे यहाँ पर under root b square minus four A c आप सभी को पता है। तो बी स्क्वायर क्या है आपका, बी है, यानी कि ए का स्क्वायर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये सभी को पता है, और जब प्लस हो जाएगा तो यहाँ क्या आ जाएगा, फोर, होल डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा, टू, सिंपल। अब ये आपका क्या है, ये है आपका ट्रिक। अब इस वाले ट्रिक को आप लोग यूज़ करते हो, कहते हो वाह वाह क्या बात है सर, आपने तो बता ही दिया ट्रिक, हाँ फाइनली भाई वे बेसिक ही था, ठीक है। तो अब ए की जगह पे क्या रखना है, ए की जगह पे दो रख देना है बस, और कुछ नहीं करना है। तो जब ए की जगह पे दो रख दोगे तो ध्यान से देखना क्या आने वाला है, x is equal to two plus under root two का स्क्वायर यानी four plus four whole divided by कितना आ गया, टू। ये कितना आ गया यहाँ पर ध्यान से देखना, अंडर रूट एट, और अंडर रूट एट का वैल्यू क्या होता है सभी को पता है, टू रूट टू, बिल्कुल। अब टू रूट टू इसकी जगह पे रखोगे, फिर यहाँ से टू कॉमन लोगे तो x is equal to two common लिए one plus under root two whole divided by two, तो टू से टू कैंसिल, बिल्कुल। तो x की जगह पे क्या हो जाएगा, वन प्लस रूट टू, ठीक, वन रूट टू, गुड, यही आपका आंसर आ जाएगा।
समझ में आया? तो प्लस के लिए ये था, माइनस के लिए आप लोग समझ रहे हो क्या करना है। कुछ नहीं सर, ऐसे ही बेसिक से निकाल लो, कुछ ना कुछ तो आ ही जाएगा। खैर तो कुछ नहीं है, ये प्लस की जहाँ प्लस अगर यहाँ पर दिया है तो यहाँ पर प्लस कर देना, अदरवाइज अगर यहाँ पर माइनस दिया है तो माइनस कर देना। सिंपल सी बात है, एकदम कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हो गया, चलो। जब मैथ को बहुत ही ईजी वे में अगर आप पढ़ना चाहते हो ना तो यही करना होता है, मतलब इसको खेल की तरह एक मान के चलो, बस खेल तभी बनेगा और जब आप बेसिक जानते रहोगे। और बेसिक मोस्टली लोग नहीं बताते हैं, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि उनको लगता है कि ट्रिक से बच्चों का उद्धार हो जाएगा, तो मुझे नहीं लगता ऐसा कि ट्रिक से बच्चों का उद्धार हो जाएगा, लेकिन उनके बच्चों का कैसे उद्धार होगा भाई। जब वो पूछेंगे कि पिताजी हमें बता दो कि इसका आंसर कैसे आने वाला है, आप सॉल्व करके सॉल्व करते करते अरे यार ट्रिक तो था इसका, यार याद नहीं आ रहा है। जब ये हालत हो जाएगी तो बच्चे की नज़र में क्या इज्जत रहेगी आपको? हाँ, आपकी क्या इज्जत रहेगी बताओ? कहेंगे कि अरे सर हमने तो डिप्लोमा निकाला था, क्या बात है, entrance exam, हम्म, इसके बाद ज़िंदगी की और भी एग्ज़ाम्स हैं उसमें भी निकालना, बिना समझे कैसे निकालोगे? तो समझो और निकालो, ठीक है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है अपने पास। चलो एक और क्वेश्चन है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं और ले रहा हूँ, ठीक है। X is equal to three minus one by three minus one by three minus one by three, ऐसे करते करते इनफाइनाइट तक जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे करोगे, प्लस माइनस, प्लस के लिए बता ही दिया था, तो माइनस के लिए भी सुन लो। X is equal to क्या हो जाएगा, ए प्लस माइनस, चाहे प्लस लो चाहे माइनस लो, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर क्या हो जाएगा, a square minus four whole divided by two. क्या समझे, ये आपका क्या हो जाएगा ट्रिक, ठीक। सॉल्व करने के बाद यही आता है यार, बेसिक बेसिक जब आप सॉल्व करोगे ना तो यही आएगा। जैसे कि मैंने प्लस के लिए बता दिया था ना, तो आप माइनस के लिए एक बार लगा के देख सकते हो, ठीक है। बस मिस्टेक मत करना, नहीं तो फिर बाद में कमेंट करके कह दोगे अरे सर ये तो गलत हो गया था आंसर, आपने जो बताया वो गलत था, ऐसा होना चाहिए था। नहीं, ऐसा मत कर देना भाई, एक बार चेक कर लेना बोलने से पहले, ठीक है। तो देखो इधर क्या हो जाएगा, एक ही जगह पे तीन रखो, ठीक है, बाकी सारा काम हो जाएगा। यहाँ पर देखो तीन प्लस अंडर रूट तीन का स्क्वायर नौ माइनस चार होल डिवाइडेड बाई कितना, दो, कितना आ गया भाई तीन और ये अंडर रूट पाँच, बस तीन प्लस अंडर रूट पाँच whole divided by two, answer. कौन सी बड़ी बात थी सर, एक लाइन में। ऐसे बहुत से लोग होते हैं ना, एक लाइन में दस सेकंड के अंदर अंदर हम ये वाला आंसर बता के दिखाएंगे। ऐसे क्वेश्चन को हम एक सेकंड में, दस सेकंड में, दस सेकंड, दस सेकंड <laughs> ऐसा नहीं करना यार, बहुत ही बेसिक है, आप खुद भी कर सकते हो, ठीक है। चलो बहुत ही सिंपल है, क्या करना है, कंटिन्यूड फ्रैक्शन खत्म। चलो इसको भी हटाओ, इसको हटाते हैं और बढ़िया बढ़िया एक आध दो क्वेश्चन देखते हैं, दो चार जो भी होगा अपने। तो समझ लो आज की डेट में आपका जो सरलीकरण है वो तो ख़त्म ही हो गया, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल देते हैं ऐसे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है हम आपके सामने रखते हैं कि जो कि एग्जाम में ऐसे पूछते हैं बहुत, ठीक है। एक क्वेश्चन तो इस तरीके का आता ही है जो मैं रखने वाला हूँ आपके सामने, ध्यान से देखना। If a by three is equal to a by four is equal to a by five, यही है ना, नहीं सेवन है, ओह कोई बात नहीं, सेवन हो फाइव हो क्या फ़र्क पड़ता है, सेवन, ठीक है। देन यानी कि तो आप तब आप फाइंड करें, क्या फाइंड करना है भाई आपको, a plus B plus C whole divided by कितना है भाई, सी है। ओ अब इसका वैल्यू आपको फाइंड आउट करना है। अब बताइए कितना सिंपल है, आप कैसे कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है, बेसिक आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो ध्यान से सुनना क्या होता है। A by three, A by sorry यहाँ हमने हर जगह ये लिख दिया क्वेश्चन में भी, हाँ, और ये हो गया आपका b by four is equal to C by seven, बराबर में हम मान लेते हैं के। भाई इन सभी का वैल्यू तो एक ही आने वाला है, तो क्यों ना हम इसको के मान लेते हैं, और जब के मानेंगे तो इसका वैल्यू क्या निकलेगा, ए का वैल्यू निकल के आ जाएगा थ्री के, फोर बी का वैल्यू निकल के आ जाएगा फोर के, और सी का वैल्यू निकल के आ जाएगा सेवन के। अब इतना बेसिक चीज़ है तो इसको बताने की ज़रूरत है नहीं, तो अब इसको वैल्यू उठा के क्या करना है, इसमें पुट कर देना है। तो यहाँ क्या आ जाएगा, three K plus four K plus seven K whole divided by seven K, total करोगे ये आ जाएगा चौदह के होल डिवाइडेड बाई सेवन के, ये कितना आ जाएगा टोटल वैल्यू दो, ठीक, दो आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, गुड। चलो हाँ बढ़िया क्वेश्चन लाते हैं आपके सामने। अब क्वेश्चन नंबर दो जो है आपका कहता है, हम्म ध्यान से सुनना, one by one minus one by two, फिर ब्रैकेट में one minus one by three, अगले ब्रैकेट में one minus one by four, अगले ब्रैकेट में ऐसे ऐसे करते करते one minus one by ten. ठीक है, इस सवाल का आंसर बताना है आपको। ठीक, ये तो और भी लंबा दिया था लेकिन मैंने कहा इसको थोड़ा शॉर्ट करते हैं, तो चार तक ही लिया, फिर उसके बाद इधर टेन कर दिया। ठीक है, तो अब इसका आंसर किस तरीके से निकालोगे आप लोग ध्यान से देखना, कैसे निकालना है भाई। देखो अब इसको ये चीज़ हमेशा मान के चलना, यहाँ पर देखो इसको सॉल्व करो पहले, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा, दो माइनस एक बटे दो, यानी कि ये कितना आ गया एक बटे दो मल्टीप्लाइड बाई ये कितना आया three minus two, two by three multiplied by कितना आ गया, ये आ जाएगा थ्री बाई फोर। अब यहाँ से कुछ पैटर्न नहीं समझ में आ रहा है, नीचे वाला ऊपर जाके फिर थ्री आ जा रहा है, फिर थ्री वाला थ्री बाई फोर आ जा रहा है, ऐसा करते करते यहाँ तक भी अगर ऐसा करते करते यहाँ तक जाओगे तो यहाँ कुछ आ जाएगा नाइन बाई टेन, सॉरी यहाँ पर कुछ आ जाएगा आपका एट बाई नाइन और ये आ जाएगा नाइन बाई टेन। बिल्कुल समझ में आया, इसका वैल्यू तो नाइन बाई टेन है, इसके पहले जो टर्म आएगा उसका आ जाए, आ जाएगा एट बाई नाइन, ऐसे कुछ आएगा, बिल्कुल कोई दिक्कत वाली बात। तो ये दो दो गया, तीन तीन गया, चार से चार चला जाएगा, फिर ऐसे पाँच से पाँच जाएगा, छः से छः जाएगा, सात से सात जाएगा, आठ से आठ जाएगा, आठ से आठ गया, ठीक है, नौ से नौ गया, कितना बचा इधर, कितना बचा एक, इधर बचा कितना दस, तो ये किसका कितना आंसर आ गया एक बटे दस। सिंपल, कोई डाउट वाली बात नहीं होना चाहिए। गुड। तो इतना बड़ा क्वेश्चन देखने के बाद कभी आप लोग घबराना मत, बस इतना चीज़ याद रखना क्या करना है, बस ऐसे ही सिंपल सिंपल चीज़ें पहले सॉल्व करके देख लो कैसा पैटर्न बन रहा है। पैटर्न बनने के बाद आप लोग समझ में आ जाएगा आप लोगों को कि किस तरीके से क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। चलो एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है आपके सामने, फाइव माइनस, आप लगाओ board mass, three by four plus कितना है दो सही, एक बटे दो minus small bracket one by two plus one by six minus one by seven, ये यही है ना। हम्म, चलो ये तो है आपका क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इसका लाना है आंसर, ठीक है, सिंप्लीफाई दिस क्वेश्चन, ठीक है। तो अब इसका क्या करना है, आंसर लाना है, बताइए क्या होने वाला है। अब सभी को पता है कि पहले का को तोड़िए फिर भागे पे जाए, गुणा करे धन छोड़ दे, ऋण को दे घटाए। ये सभी को कहावत पता है। ये जो चौपाई है बहुत अच्छी है, बस आपके एग्जाम में थोड़ा सा हेल्प करेगी और क्या, एक क्वेश्चन बहुत ही आसानी से आपका आंसर ला के दे देगी। हम्म, तो यहाँ देखो क्या करना है। सबसे पहले हमें क्या करना था, ब्रैकेट का पूरा पोर्शन है इसमें, और ब्रैकेट में सभी को पता है कि सबसे पहले कौन सा तोड़ना होता है, ये वाला। ये कौन सा है, बार ब्रैकेट। फिर बार ब्रैकेट के बाद ये स्मॉल ब्रैकेट, स्मॉल के बाद फिर आपका ये क्या है, मिडिल ब्रैकेट, फिर उसके बाद ये क्या है आपका लार्ज ब्रैकेट, यानी कि बड़ा कोष्ठक। ठीक है, तो अब ये इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करोगे तो ये क्या आ जाएगा, इसका इसका वैल्यू आ जाएगा वन बाई सचंग बयालीस। कितना आएगा, यही आएगा ना, बिल्कुल। अरे भाई सात माइनस छः बटे बयालीस। अब एक बटे दो, अब ये वाला पूरा पोर्शन है, ये वाला पूरा पोर्शन है। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाएगा सर, ये आ जाएगा आपका बयालीस, सॉरी यहाँ पर आप क्या करो, ऐसे नहीं, इसका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा चौरासी। ठीक है, चौरासी ही आएगा ना, नहीं बयालीस आ जाएगा यार कोई, चलो बयालीस आ गया, और ये आ जाएगा इक्कीस प्लस वन, समझ में आया, यानी कि कितना आ गया बाईस बटे बयालीस। ठीक, अब बाईस बटे बयालीस ये केवल इतने का वैल्यू है, कितने का, इतने का वैल्यू है। अब यहाँ से इसको हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं, एक स्टेप आगे आते हैं, तो ये आ जाएगा five minus three by four plus ये कितना आ जाएगा, दो दूनी चार एक पाँच बटे दो माइनस ये कितना आ गया आपका बयालीस, सॉरी बाईस बटे बयालीस, ये कितना आ गया आपका, हो गया। तो अब इसको सॉल्व करना है। अब बाईस बटे बयालीस यानी कि अब इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो जल्दी से करो, क्या आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा आपका, इसका अगर आप सॉल्व करोगे तो ये इसका एलसीएम टोटल कितना आएगा, इसका एलसीएम आ जाएगा eight twenty, sorry forty two, forty two ही आएगा। और फोर्टी टू के बाद अब यहाँ देखो पाँच से मल्टीप्लाई करना है, इक्कीस पंचे एक सौ पाँच, ठीक, एक सौ पाँच माइनस ये कितना हुआ बयालीस ही है नीचे, तो फिर ये माइनस कर दो बाईस, बिल्कुल। अगर इस तरीके से आप माइनस करोगे तो आपका काम बन जाएगा यहाँ पे। हम्म, तो अब इसको सॉल्व करिए, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा तीन यहाँ पे आ जाएगा, और ये आ जाएगा आपका, बीस, यहाँ पर तिरासी, तिरासी बटे बयालीस, तिरासी बटे बयालीस आ गया आपका, या ये इतने का आंसर। अब क्या करना है, अब कुछ नहीं करना सर, यहाँ पर देखो पाँच माइनस ये कितना है, तीन बटे चार है, तीन बटे चार को आपको क्या करना है, ध्यान से देखना, यहाँ पर तिरासी बटे बयालीस करना है, वो भी किस में, प्लस में, तिरासी बटे बयालीस कर दो, सॉल्व करोगे, सॉल्व करोगे ना, इसका क्या आ जाएगा, चौरासी आएगा। और जब इसका चौरासी आ जाएगा तो ध्यान से देखना, चौरासी, हम्म, तो ये हो गया चौरासी ना। चलो तो अब इसको क्या करना है, इसको इधर सॉल्व करते हैं, कहाँ गया ये, हम्म, यहाँ सॉल्व करते हैं। फाइव माइनस ये कितना आ गया, एलसीएम इसका कितना आ गया, चौरासी। तो अब इसमें कितना मल्टीप्लाई करना है, चौदह त्रिक बयालीस, चौदह चौका छप्पन। अब इसका क्या करना है, इसमें मल्टीप्लाई करना है कितने का, इक्कीस का, तो इक्कीस दिया तिरसठ। अब इसमें किस में मल्टीप्लाई करो, ध्यान से देखो, तिरासी में आप किसका मल्टीप्लाई करने वाले हो, दो का, तो तिरासी और दो का मल्टीप्लाई करो, ये कितना आ जाएगा छः, और ये आ जाएगा आठ दूनी सोलह, यानी एक सौ छाछठ, एक सौ छाछठ आ गया। अब आप इसको सॉल्व करिए, कितना हुआ, अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव माइनस, इसको माइनस करो आप, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, सॉरी ये प्लस में है यार, सॉरी, तो ये माइनस में है। हम्म, तो अब ये हो जाएगा आपका कितना, सिक्सटी थ्री, और ये यानी कि ये हो गया नाइन, और ये हो जाएगा छः छः बारह और एक दो, यानी दो सौ उनतीस बटे चौरासी। अब आप इसको सॉल्व करो यार, अब इतना भिन्न है हमसे सॉल्व करवाओगे, अब इतना सॉल्व करो, सॉल्व करो, और जहाँ तक मुझे लगता है इसका फाइनल आंसर आएगा दो सही उनतीस बटे चौरासी, something like that I guess, हम्म, इतना ही आएगा। आप इसको सॉल्व करना, समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। अब दो सही कहाँ से लाया और ये सब सारी बातें आपको समझ में आना चाहिए, क्योंकि मिक्स फ्रैक्शन मैंने आपको पढ़ा रखा है, ठीक है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, खैर ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था और सर बोरिंग हो गया, कोई बात नहीं, छोड़ो, नहीं करते। अब इतना कैलकुलेशन तो आप कर ही लोगे ना, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। अरे स्मार्ट जो ठहरे, इतना तो कर ही सकते हो यार। चलो आगे बढ़े, इसको करना है, इसको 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 सॉल्व करो, आंसर लाओ जल्दी से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, उस पर ध्यान देते हैं थोड़ा सा। हम्म, यहाँ तो हो गया, चलो एक लास्ट क्वेश्चन मैं देखता हूँ, ठीक है। बारह दशमलव आठ गुणे बारह दशमलव आठ प्लस, सॉरी माइनस है, चलो प्लस ही कर लेते हैं, दो दशमलव आठ गुणे दो दशमलव आठ माइनस टू इंटू बारह दशमलव आठ गुणे दो दशमलव आठ।
इसका वैल्यू पता करना है। अब यहाँ पर देखो पैटर्न यार, मैं बारह दशमलव आठ को ए मान लेता हूँ और दो दशमलव आठ को क्या करता हूँ, बी मान लेता हूँ। तो यहाँ क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A B. इसको क्या लिखते हो बताओ, इसको लिखते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और ए कितना है आपका बारह दशमलव आठ माइनस ये कितना है बी दो दशमलव आठ। आप इसको घटाओगे ये कितना आएगा, दस का स्क्वायर आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा हंड्रेड। इसका आंसर क्या हो जाएगा हंड्रेड। समझ में आया, कुछ खास था नहीं इसमें। यानी कि सिंप्लीफिकेशन में आप केवल और केवल एक चीज़ पे ध्यान दे सकते हो, क्या वो है कैलकुलेशन और वो है बेसिक्स। तो जानते हो जब आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आता है और वो सॉल्व नहीं हो रहा था, ना, नहीं हो रहा होता है किसी पर्टिकुलर फॉर्मूले से, ठीक है। अगर मान लो मैथ की वही बात करें हम, तो मैथ केवल कहाँ तक काम करता है, केवल फॉर्मूले तक काम करता है। कहाँ तक का, काम करता है, फॉर्मूले तक। और फॉर्मूला आप जहाँ तक लगाओगे वहाँ तक आपका मैथ काम करेगा। उसके बाद आपके कैलकुलेशंस आ जाते हैं, सिंप्लीफिकेशंस आ जाते हैं, ये सारे पॉइंट्स आते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कुछ नहीं करना है, बस इतना करना है कि अगर मैथ में बढ़िया बनना है तो आपको सिंप्लीफिकेशन, कैलकुलेशंस जितने भी आते हैं, कैलकुलेशंस का मतलब जितने बेसिक कैलकुलेशंस होते हैं, जैसे मैंने ये दे रखा है, इसको सॉल्व करो, कितनी स्पीड से कर सकते हो ये डिपेंड करता है। एग्जाम में हमेशा स्पीड डिपेंड करता है ज़्यादा ज़्यादा, और ये स्पीड तभी आती है जब आप प्रैक्टिस मैक्सिमम मैक्सिमम करते हो, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कि प्रैक्टिस मैक्सिमम करना है, इसके आगे कुछ नहीं, ठीक। तो ये हो गया आपका सरलीकरण खत्म। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much and take care.